फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं Evergrande Crisis के बारे में। अभी आपको देखने को मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा चर्चित नाम है ये, चाइना की कंपनी है एंड काफ़ी बड़ी दिक्कत का सामना करते हुए देखने को मिल रही है, जिसके कारण पूरे ग्लोबल क्राइसिस आपको देखने को मिल रहा है और इसके कारण हो सकता है कि मार्केट के अंदर गिरावट आपको आती हुई देखने को मिले। तो क्या है पूरा मामला, अगर आप नहीं जानते हैं तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश करूंगा इस वीडियो में आपको इसका क्या मेजर इफेक्ट पड़ता हुआ आपको देखने को मिलेगा। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और दोस्तों ऐसे ही कुछ और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूर मत भूलिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों Evergrande कंपनी है क्या, Evergrande ग्रुप है क्या, पहले आप ये जान लीजिए। सो फ्रेंड, जिनको नहीं पता है Evergrande कौन सी कंपनी है, Evergrande दोस्तों एक रियल एस्टेट कंपनी है, चाइना की एक रियल एस्टेट कंपनी है जिसे Evergrande ग्रुप से जाना जाता है। और Evergrande एक रियल एस्टेट कंपनी होने के कारण काफ़ी बड़ी कंपनी आपको देखने को मिलती है चाइना की, one of the biggest companies में से एक यहाँ पे आती हुई देखने को मिलती है। और अब इसके ऊपर दोस्तों हो रहा है जो खबरें निकल के आ रही है और जब सोर्सेज का माने तो ये कंपनी डेट बहुत ज़्यादा होता हुआ देखने को मिल गया, यानी बहुत ज़्यादा कंपनी के ऊपर कर्ज होता हुआ देखने को मिल गया है और अब मुसीबत का सामना करना पड़ रहा है इस कंपनी को। और बातें ये आ रही है कि ये कंपनी को अब बंद करना पड़ेगा because company के ऊपर इतना कर्ज है कि कंपनी यहाँ से आगे नहीं चल सकती और कंपनी को बंद करना पड़ेगा। बट इससे क्या फ़र्क क्या पड़ता है कि कोई कंपनी बंद हो जाती है तो? तो याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये जो चाइना की Evergrande कंपनी है, इस कंपनी का ईयरली सेल्स करीबन 110 बिलियन डॉलर्स का है, यानी काफ़ी बड़ा कंपनी आपको अपना नेट सेल्स दिखाती हुई देखने को मिलती है। बहुत बड़ी कंपनी है फ्रेंड्स, याद रखिएगा ये कंपनी की, या माफ़ कीजिएगा चाइना की वन ऑफ द लार्जेस्ट, अगर आप देखेंगे कोई कंपनी में तो आती है तो वो चाइना की ये Evergrande कंपनी आती है। और अगर ये कंपनी डेट के कारण बंद हो जाती है तो चाइना का बिगेस्ट सिस्टम फेलियर आपको देखने को मिलेगा, जो आज तक किसी भी दूसरे देश के साथ नहीं हुआ है। और इसके कारण आपको क्या देखने को मिलेगा कि सारे रियल एस्टेट स्टॉक्स के साथ साथ पूरे मार्केट के अंदर सेल ऑफ आएगा। लास्ट दो दिन के अंदर अगर आप देखेंगे तो लास्ट दो दिन में बाज़ार रिकवर तो हुआ है, बट आपको अमेरिका के मार्केट्स के अंदर गिरावट क्यों देखने को मिल रही थी, हमारे बाज़ार कल क्यों गिरे थे, तो मेन रीज़न क्या है उसका? मेन रीज़न ये है कि चाइना की Evergrande ग्रुप के ऊपर मुसीबतें छा रही है और हो रहा है कि ये कंपनी बंद हो जाएगी, जिसके कारण चाइना कह सकते हैं कि उनका पूरा यहाँ पे सिस्टम कोलैप्स आपको होता हुआ देखने को मिलेगा। इस कंपनी के ऊपर इतना ज़्यादा डेट है कि यहाँ पे चाइना भी अब इस कंपनी को लोन नहीं दे पा रही है। आपको एक बार पूरा मामला समझा देता हूँ क्या हुआ हुआ क्या क्या हुआ है, जो इम्पोर्टेंट क्या है। तो फ्रेंड्स, चाइना की एक Evergrande कंपनी है ये, एंड आपको देखने को मिलेगा troubles engulfing Chinese property developer Evergrande have prompted comparisons to the failure of Lehman Brothers in 2008।
इसका मतलब क्या है कि चाइना की जो ये कंपनी है इसके ऊपर एक बहुत बड़ा डेट है, करीबन 300 बिलियन डॉलर्स का। यानी कंपनी के पास जितनी एसेट्स नहीं है ना, उससे ज़्यादा कंपनी के ऊपर डेट आ चुका है। और याद रखिएगा, जब इतनी डेट लेडन कंपनी काम करती हुई देखने को मिलती है तो वो आगे चल नहीं पाती है। लगातार इस कंपनी की जो सेल्स है वो डिक्लाइन होती हुई देखने को मिल रही है। और इन्वेस्टर्स, जिन लोगों ने इस कंपनी के ऊपर पैसा लगा रखा है वर्ल्ड वाइड, ये खबरें आ रही है कि पॉसिबिलिटी है कंपनी डिफ़ॉल्ट हो जाएगी। डिफ़ॉल्टर्स की लिस्ट में आपको आती हुई देखने को मिलेगी, जिसके कारण एक नया ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आपको ट्रिगर यानी शुरू होता हुआ देखने को मिल सकता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिएगा, जब ऐसी कंपनी जो बड़ी बड़ी कंपनीज आपको यहाँ पे बंद होती हुई देखने को मिलती है, जिस पे इन्वेस्टर्स का लार्ज अमाउंट लगा हुआ रहता है, तो फिर उसके कारण बाज़ार में एक गिरावट ज़रूर बनती है। और वो आपने दो से तीन दिन पहले देखा है। अभी तो आज चाइना के मार्केट बंद थे और इसलिए यहाँ पे कोई भी रिएक्शन नहीं आया, बट कल चाइना का मार्केट जब खुलेगा और चाइना की गवर्नमेंट क्या डिसीजन लेती है उसके ऊपर सबकी नज़र रहेगी। आपको देखने को मिलेगा बाजार में अभी सिर्फ इसी की खबर चल रही है कि चाइना की Evergrande कंपनी कैसे करेगी, क्या करने वाली है, क्या बंद करने वाली है या फिर सरकार इनकी कोई मदद देने वाली है। Some of whom claim as such as much as one million dollar owed in a rare uh, show of protest in China. If you are wondering what is the fuss about Evergrande, तो देखिए सबसे पहले आप इसको सब कुछ जान लीजिए, आपके जो भी मन में क्वेश्चन है। सबको मैंने कहा कि Evergrande चाइना की second largest property dealer company है और ये काम करती हुई देखने को मिलती है गुआंगडोंग जो प्रोविंस है साउथ ऑफ द कंट्री का। Evergrande एक्सपांडेड 280 सिटीज़ के अंदर, यानी छोटी मोटी कंपनी नहीं जैसे आपको मैं कह रहा हूँ। और ये सबसे बड़ा फेस है रियल एस्टेट सेक्टर का, जिसके पास करीबन 1300 से ज़्यादा की रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स ये ओन करती है। और चाइना की प्रॉपर्टी कंपनी बिग ड्राइवर से इकोनॉमी का और सेकंड लार्जेस्ट है वर्ल्ड के अंदर। क्या है दोस्तों यहाँ पे, what is Evergrande in the spotlight? देखिए क्यों है स्पॉटलाइट के अंदर, बिकॉज ये कंपनी के ऊपर 300 बिलियन डॉलर का कर्ज है और प्रॉपर्टी सेल्स लगातार डिक्लाइन हो रही है, जिसके कारण पॉसिबली है कि कंपनी फॉल हो जाए। कंपनी के पास कैश फ्लो नहीं है अब, यानी जो कंपनी को लोन मिल रहा था उससे थोड़ा सा कैश फ्लो कंपनी का मैनेज था और अब वो कैश फ्लो ही बंद हो गया। तो देखिए यहाँ से आगे काम कैसे करेगी ये कंपनी, बिकॉज कंपनी के ऊपर इतना डेट है। In addition to bond holders the company owe six six seven billion yuan, यानी 103 बिलियन डॉलर्स। ये आपको बॉन्ड होल्डर्स को, यानी जिनसे बॉन्ड लिया उन्होंने, उससे पैसा ये उनको देना बाकी है। तो इतना बड़ा देखिए जब डेट किसी भी कंपनी पे होगा तो वो कैसे काम करेगी, साफ साफ बात है। कंपनी ने कहा है कि company is offered to repay the debt in the form of property and parking spaces. जितनी प्रॉपर्टी है उनको देखिए बेचने के ऊपर अब इनको आना पड़ रहा है, बिकॉज उनके पास कोई भी ऑप्शन नहीं है। और उन्होंने कहा है कि हम ऐसे जो भी इन्वेस्टर्स हैं उनका कैश बैक कर देंगे, उनको पैसा उनका वापस लौटा देंगे। बट ये हुआ कैसे? देखिए यहाँ पे चाइना ने काफ़ी रेगुलेटरी नियम लाए। उन्होंने यहाँ पे रियल स्टेट की कंपनीज पे बोरोइंग पे दिक्कतें लगाई, जो कम्युनिस्ट पार्टी का कैंपेन है, और लगातार दोस्तों इसके कारण इनके ऊपर डेट आता गया। The crackdown on property developers is said what sapped liquidity from Evergrande's bond. देखिए जो लिक्विडिटी थी उसको देखिए पूरा चाइना ने होल्ड करके रख दिया था, बंद कर दिया था, और इसके कारण Evergrande के बॉन्ड्स यहाँ पे एशमो group, black Rock, H S B C holdings और उनको बेचने पड़े, उनसे लेना पड़ा यहाँ पे देखिए पैसा। और अब इतनी हालत ख़राब हो चुकी है कि यहाँ पे इनके पास कुछ बचा नहीं है। Evergrande को इंटरेस्ट पे करना है 83.5 मिलियन डॉलर का सितंबर 23, कल डेट है सितंबर 23, 30 दिन का इनको ग्रेस पीरियड मिला था और अभी तक कंपनी अपना पैसा पे नहीं कर पाई है। और अगर कल ये पैसा नहीं पे कर पाती है तो चाइना की गवर्नमेंट को एक मेजर डिसीजन लेना होगा कि यहाँ से क्या करे, क्या इस कंपनी को बंद करे या फिर खुद वापस से टाइमलाइन और दे इनको ताकि वो अपने पेमेंट्स कर सके। और याद रखिएगा अगर ये कंपनी बंद हो गई तो हमारे मार्केट के अंदर सेल आउट आएगा और यहाँ से गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। चाइना के मार्केट तो मान के चलिए एक पूरे क्रैश की स्थिति में चले जाएंगे, बट उसके कारण पूरा ग्लोबल इकोनॉमिक क्राइसिस जो सबसे इंपॉर्टेंट है ये आपको आता हुआ देखने को मिलेगा। और दिक्कतें का दोस्तों सामना सब कंट्रीज़ को करना पड़ेगा, बिकॉज अगर इतना फेलियर हो रहा है, ये फेलियर देखिए उनको दिख गया, बट अब दूसरी कंट्रीज़ ढूंढेगी कि हमारे अंदर क्या फेलियर है, हमारे क्या कोई ऐसी कंपनी है जिसके अंदर इतना ज़्यादा डेट है, यहाँ से क्या हो सकता है आगे। तो यही बहुत इंपॉर्टेंट है। इफेक्ट्स जैसे कि आपको मैंने कहा कि ऑलरेडी आ चुके हैं। सितंबर 21 को ग्लोबल स्टॉक मार्केट के अंदर जो फियर था जिसके कारण China, Taiwan, South Korea markets सब गिरते हुए देखने को मिले। एस जी एक्स गिर गया, एस एन पी गिर गया और आज देखिए बाजार थोड़े बहुत रिकवर कर गए। बट अब हमको इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि कल हमारे बाजार के अंदर एक्सपायरी भी है और इनका डिसीजन भी आने वाला है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट डे होने वाला है कल। और इसलिए देखिए आज सारे इन्वेस्टर्स और सारे देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सेलिंग थोड़ी बहुत करते हुए देखने को मिले। काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट्स ने दोस्तों आज यही राय दी थी कि बिल्कुल भी पोजीशंस लेके ना चले, बिकॉज कल बढ़िया खबर होती है तो मार्केट में तेज़ी आएगी, लेकिन कुछ देखिए खुदा ना खास्ता खरा-, ख़राब हो जाता है तो बाज़ार के अंदर गिरावट आपको साफ-साफ देखने को मिलेगी। तो दिक्कतें हैं, दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, बट हमको देखना होगा कि कल कैसे मार्केट रिएक्ट करते हैं। अभी तो यही कहूँगा कि थोड़ा बहुत चिंता से मुक्त रहिए, बिकॉज ये क्या हो सकता है कि हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी हो सकता है हमारी रियल एस्टेट कंपनीज़ के साथ। तो यही कि देखिए इस मुसीबत को अवसर में कैसे बदलता है भारत, ये इंपॉर्टेंट है, रादर देन कि हमको थोड़ा सा नेगेटिव सोचना। हाँ, एक इफेक्ट तो 100% आपको आता हुआ देखने को मिलेगा, ऐसा नहीं है, बट देखना होगा आगे कैसा है। क्योंकि याद रखिएगा एक लेहमन ब्रदर्स का जो फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ था 2008 में, उसके कारण सारे Market Crash कर गए थे। और अब फिर से एक और जो Market Crash के लिए कंपनी आ चुकी है Evergrande, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। So we, we have to see क्या होता है देखिए कल। बट इंपॉर्टेंटली हमारे मार्केट्स के अंदर क्या करेक्शन आने का सबसे बड़ा रीज़न ये होगा, तो हमको ये कल देखना होगा। तो डेफिनेटली वी विल वॉच. दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। आपका कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ताकि मैं उसको बिल्कुल आपकी जो भी क्वेरी हो उसको, अ, सॉल्व करने की कोशिश करूँ। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। Thank you for watching this.